How to fix Wynk Music Equalizer not working problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, यदि आपका जो Wynk म्यूज़िक है उसका इक्वलाइजर काम नहीं कर रहा है तो दोस्तों कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज के इस आज के इस वीडियो पर दोस्तों मैं आपको इसके रिगार्डिंग पर कंप्लीट सॉल्यूशन करके बताऊंगा। तो दोस्तों कभी-कभी क्या हो जाता है कि आपका जो Wynk म्यूज़िक है उसका जो इक्वलाइजर है यदि आप उसको चेंज करते हैं तो भी दोस्तों चेंज नहीं होते, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको भी सेम इस तरह का प्रॉब्लम है तो दोस्तों ये वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा शुरू से लेके अंत तक, ताकि आपको अच्छे से जो है सॉल्यूशन समझ में आ जाए कि क्या-क्या सॉल्यूशन करना है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक कीजिएगा। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यदि आपका जो Wynk म्यूज़िक है उसका इक्वलाइजर काम नहीं कर रहा है तो आप जाइए अपने प्ले स्टोर पर, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर ऊपर सर्च में टैप करके Wynk म्यूज़िक को यहाँ पर सर्च करना है। उसके बाद दोस्तों उस एप्लीकेशन को जो है यहाँ पर अपडेट कीजिएगा, ठीक है। अपडेट करने के बाद आप बैक कीजिए, अपडेट कीजिए, बैक कीजिए और दोस्तों जाइए अपने सेटिंग पर। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कीजिए और ऐप्स पर जाइए, उसके बाद मैनेज ऐप पर, ठीक है। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या फिर ऐप मैनेजमेंट करके आपको ऑप्शंस मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर जब इस ये ओपन हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है अपने Wynk म्यूज़िक को। Wynk म्यूज़िक सर्च करने के बाद आप जो है इसको क्लियर डेटा कर दीजिएगा, ठीक है। क्लियर ऑल डेटा आपको करना है, साथ ही साथ ऐप परमिशंस को अलाउ करना है ताकि दोस्तों आपको कोई प्रॉब्लम ना आए दोबारा से। तो इसको जो है अलाउ करने के बाद आप अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखिए कि आपका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो चल रहा है, ठीक है। इंटरनेट कनेक्शन आपको चाहिए Wynk म्यूज़िक पर। और दोस्तों ये सब सॉल्यूशन करने के बाद आप मोबाइल को रिस्टार्ट करने के बाद जाइए अपने Wynk म्यूज़िक पर, उसके बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप जाके चेक कीजिएगा दोबारा से, आपका इक्वलाइजर को जो है सेट करने की कोशिश कीजिए, आपका जो प्रॉब्लम है फिक्स हो जाएगा और वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यदि आपका जो प्रॉब्लम है अभी भी फिक्स नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, आपको जो है एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। Wynk म्यूज़िक को अनइंस्टॉल करना है, अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल कीजिए प्ले स्टोर से। उसके बाद दोस्तों आपका जो डिवाइस का सॉफ्टवेयर है उसको भी अपडेट कीजिएगा, ठीक है। अबाउट फ़ोन पर जाके दोस्तों आप उसको अपडेट कर सकते हैं यहाँ से। तो डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट करना मत भूलिएगा, डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। और साथ ही साथ दोस्तों अपने मोबाइल को रिस्टार्ट करके सॉफ्टवेयर को अच्छे से जो है इंस्टॉल कर लीजिए अपने मोबाइल पर। उसके बाद जाइए Wynk म्यूज़िक पर और दोस्तों जाके चेक कीजिएगा आपका प्रॉब्लम फिक्स हो चुका होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये हो गया कंप्लीट सॉल्यूशन। तो इसके मदद से जो है आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.